नमस्कार, आप सुन रहे हैं The Bollywood Radio और मैं हूं आपके साथ आकाश। दोस्तों, आज के इस पॉडकास्ट में हम आपको तकरीबन सत्तर साल पीछे लेकर चलेंगे। कहानी राजेश खन्ना की है, लेकिन बहुत शुरुआती दिनों की, तब की जब राजेश खन्ना का नाम अस्तित्व में भी नहीं था। छोटे से बच्चे की कहानी आपको सुनाएंगे जो धीरे धीरे नए सपनों को लेकर बड़ा हो रहा था। वो बच्चा जो तब सिर्फ जतिन के नाम से जाना जाता था। एक बार राजेश खन्ना से किसी ने पूछा कि पहले प्यार से जुड़ी आपकी सबसे खूबसूरत याद कौन सी है? राजेश खन्ना कहते हैं कि जब मैंने पहली बार उससे किस करने की कोशिश की तो हमारी नाक टकरा गई थी। ये कहानी जतिन खन्ना की है और पता है दो सरस्वती सदन, ठाकुरद्वार, नाका, गिरगाम, बंबई। ये बंबई में जतिन के घर का पता था। दक्षिणी बंबई के गिरगाम का नाम संस्कृत के शब्दों गिरी यानी कि पहाड़ और ग्राम यानी कि गांव से मिलकर बना है, क्योंकि ये वहां के मशहूर मालाबार हिल्स के करीब बसा हुआ है। गिरगाम का ठाकुर द्वार एक बहुत ही भीड़भाड़ वाला इलाका था और यहां पर ज्यादातर मध्यम वर्ग के मराठी और गुजराती लोग रहा करते थे। इन्हीं मराठी और गुजराती लोगों के बीच पंजाब से बंबई आए जतिन खन्ना के परिवार के लोग भी यहां पर बस गए। जतिन के बचपन के इन सालों में बंबई एक मेट्रोपॉलिटन के रूप में अपनी मजबूत पहचान बनाने में लगा था। समंदर और बंदरगाहों वाला बंबई अब ऊंची ऊंची इमारतों, बेशुमार मिलों, नए नए रोजगारों और एक ख्वाब देखने वाला एक नया बंबई बनने लगा था। शायद यही वजह थी कि देश भर से लोग बेहतर जिंदगी की तलाश में अपने छोटे शहर और गांव को छोड़कर बंबई आकर बसने लगे थे। और इस बात को लेकर स्थानीय मराठी लोगों में गुस्सा भी था। मन में असुरक्षा की यह भावना जन्म लेने लगी थी कि उनके अधिकारों को बाहर के लोगों के साथ बांटा जा रहा है। बाद के दिनों में ये सियासत का मुद्दा भी बना, हम सभी जानते हैं। खैर, सरस्वती निवास के कुछ पुराने निवासियों को बाद के दिनों तक याद रहा जब उनका इंटरव्यू लेने की कोशिश की गई, जब राजेश खन्ना बहुत बड़े सितारे हो गए, तब उन्होंने बताया कि आ, किस तरीके से वहां एक नन्हा जतिन उनसे मराठी में बात करने का आग्रह करता था ताकि वो भी उनकी भाषा को सीखकर उनके सामाजिक परिवेश का हिस्सा बन सके। एक विशुद्ध पंजाबी परिवार में जन्मे जतिन को शायद बचपन से यह एहसास था कि उसे इस नए शहर को अपनाना है।
देश की आज़ादी के बाद पहले दशक में बंबई की फ़िल्म इंडस्ट्री भी अब तेज़ी से आगे बढ़ रही थी और इसकी वजह सरकार और निजी फाइनेंसर्स की तरफ़ से आने वाले फंड भी थे। 1950 के दशक में हिंदी सिनेमा के सुनहरे दौर की शुरुआत हो चुकी थी। इस दौर में अशोक कुमार, दिलीप कुमार, राज कपूर, गुरुदत्त, महबूब खान, बिमल रॉय, बी आर चोपड़ा और चेतन आनंद, देवानंद जैसी शख्सियतें अपने हर कदम के साथ भारतीय सिनेमा की नींव को मज़बूत कर रही थी। जतिन का बचपन बंबई के बेहद मशहूर और ऐतिहासिक रॉयल ओपेरा हाउस के करीब गुजरा। उस जमाने में रॉयल ओपेरा हाउस में बड़ी बड़ी फ़िल्मों के प्रीमियर और मशहूर नाटकों का मंचन हुआ करता था। सरस्वती सदन के कोने वाले दो बेडरूम के जिस फ्लैट में खन्ना परिवार रहता था, उस फ्लैट की बालकनी जगन्नाथ मार्ग पर खुलती थी। यही रास्ता चिड़ा बाज़ार से होते हुए रॉयल ओपेरा हाउस तक जाता था। अपने मामा के साथ जतिन अक्सर इस रास्ते से होते हुए ओपेरा हाउस के विशाल कंपाउंड में पहुँच जाता था। कंपाउंड की दीवार पर लाइन से उन फ़िल्मों के बड़े बड़े पोस्टर हुआ करते थे जो यहाँ पर दिखाई जाती थी। इन रंगीन पोस्टर्स को देखना जतिन को बहुत अच्छा लगता। ये उसके बचपन के सपनों की तरह ही रंगीन थे। जतिन अपने पिता चुन्नीलाल खन्ना और माँ लीलावती खन्ना की इकलौती संतान थे। माँ लीलावती के बेशुमार प्यार के साए में उनकी परवरिश किसी राजकुमार की तरह हो रही थी। जतिन उन्हें चाई जी कहकर पुकारते, जो पंजाबी में किसी बड़ी उम्र की महिला के लिए एक रिस्पेक्टफुल वर्ड होता है। ये बात अजीब लग सकती है कि जतिन उन्हें माँ कहकर क्यों नहीं पुकारता था। असल में चुन्नीलाल और लीलावती खन्ना जतिन के असली माता पिता नहीं थे। चुन्नीलाल खन्ना दरअसल जतिन के पिता के बड़े भाई थे, यानी रिश्ते में वो जतिन के ताऊ लगते थे। बचपन में ही चुन्नीलाल और उनकी पत्नी लीलावती ने जतिन को गोद ले लिया था और अपने साथ बंबई ले आए थे। राजेश खन्ना की ज़िंदगी के इस हिस्से के बारे में ज़्यादा लिखा नहीं गया, इसलिए ज़्यादा बता भी नहीं सकते, क्योंकि राजेश खन्ना इसे बेहद, इसे लेकर बहुत संवेदनशील थे और आमतौर पर इस बारे में किसी से बात नहीं करते थे। उनके जीवन के इस पहलू के बारे में जानकारी जुटाना बहुत अहम है, लेकिन ये जानकारी कैसे हासिल की जाए इस बारे में जानने के लिए पत्रकारों ने बड़ी मेहनत की और कई कड़ियों को जोड़ा और अंत में कई चौंकाने वाली बातों के साथ साथ ये सच भी सामने आया कि माता पिता से जुड़े इस राज ने कहीं ना कहीं जतिन के कोमल मन में बहुत गहरा असर डाला।
खैर, जतिन का दाखिला गिरगाम के प्रतिष्ठित school Saint Sebastian Goan high school में करा दिया गया। उस जमाने में गिरगाम के उच्च मध्यम वर्ग के ये स्कूल बहुत मशहूर हुआ करते थे। क्लास में उनकी दोस्ती रवि कपूर नाम के एक लड़के से हुई, जो आगे चलकर फ़िल्म इंडस्ट्री में जितेंद्र के नाम से जाने गए। जी, बिल्कुल सही आपने पहचाना। Saint Sebastian Goan high school के करीब रहने वाले अनिल बाबूराव चारी को वो पुराने दिन याद हैं और बाद के दिनों में उन्होंने एक इंटरव्यू में चारी ने पुरानी यादें बांटते हुए कहा कि स्कूल की छुट्टी के बाद जतिन और रवि भागते हुए स्कूल से बाहर आते थे और स्कूल के बाहर लगे ठेलों से आइसक्रीम, चिक्की और गोला खरीदते, वैसे ही जैसे हर बच्चे करते। अब जतिन चूँकि घर का लाडला था, उसकी हर मांग को पूरा किया जाता। उम्र के उस नाजुक मोड़ पर जतिन को लगने लगा था कि उसकी फरमाइशें हर हालत में पूरी होती हैं और इसने उसे थोड़ा सा जिद्दी बना दिया। वो ये चाहता था कि घर और स्कूल में सब उसी पर ध्यान दें। सालों बाद जतिन के घर के स्टाफ का हिस्सा रहे प्रशांत कुमार रॉय बाद के दिनों में एक इंटरव्यू में बताते हैं कि चाई जी हमें अक्सर उनके बचपन के किस्से सुनाती थी और वो हँसते हुए कहती थी कि ये तो बचपन से ही राजा जैसा है। जब स्कूल से लौटता था तो कहता था कि चाई जी को नीचे के गेट पर बुलाओ, वो मेरा बस्ता उठाएँगी तभी मैं ऊपर जाऊँगा घर घर में कमरे में। बिल्डिंग में चूँकि लिफ्ट होती नहीं थी उन दिनों, तो सीढ़ियाँ उतरकर चाई जी दौड़ी दौड़ी आती थीं और वो भी जिद करते थे, जो जिस कर, जिद करते वो पूरी होती। वो मुस्कुराते हुए बताती कि जतिन रोता बहुत था और अपने मन का ना हो तो रोना शुरू कर देता था, ये इसका काम था। तो बेशुमार लाड प्यार की वजह वजह से छोटी उम्र में जतिन की जो जिद थी वो बढ़ती जा रही थी। लेकिन बचपन की एक घटना ने उसके मन पर बहुत गहरा असर डाला। जतिन के करीब रहे एक शख्स ने उनके बचपन का एक किस्सा बयां करते हुए बताया कि वो अपनी पूरी जिंदगी इस वाक्य को कभी भूले नहीं। और उन दिनों जतिन की उम्र करीब 12 साल की रही होगी और उनके पिता एक कॉन्ट्रैक्टर थे जो रेलवे को कॉटन सप्लाई किया करते थे। उनके दफ्तर के बाहर कुछ साल पहले तक भी एक बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था Chunni Lal Khanna and company, government contractor. और जतिन उस रोज स्कूल से आने के बाद अपने पिता के ऑफिस पहुँचे। पिता किसी मीटिंग में गए थे। उनके केबिन के अंदर जाते ही जतिन कूद कर अपने पिता की कुर्सी पर बैठ गए और कॉमिक्स पढ़ने लगे। और ठीक उसी वक्त उनके मामा के के तलवार केबिन के अंदर दाखिल हुए। तलवार जतिन के पिता के साथ काम करते थे और बाद के दिनों में के के तलवार ने कई फिल्में प्रोड्यूस की जो जिसमें राजेश खन्ना ने अभिनय किया।
खैर, जतिन को अपने पिता की कुर्सी पर इस तरह बैठे देखकर पता नहीं क्यों उन्हें बहुत गुस्सा आया और उन्होंने एक ऊंची आवाज में जतिन से पूछा, काका तुम इस कुर्सी पर कैसे बैठ गए? इतना सुनते ही जतिन घबरा गया। मामा का गुस्सा और सवाल उसकी समझ में नहीं आया। मामा ने आगे कहा, पहले इस लायक बनो कि किसी दूसरे की कुर्सी पर बैठ सको, चलो उठो यहां से। और उनके गुस्से को देखकर जतिन डर गया और फौरन अपने पिता की कुर्सी से उतरकर खड़ा हो गया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसकी गलती क्या है और कुछ ही मिनट में वो तेजी से वहां से निकला और सीधा चाई जी के पास पहुंच गया और उन्हें देखते ही वो फूट फूट कर रोने लगा जैसे कोई भी बच्चा करे। और उस छोटी सी उम्र में जतिन को मामा के शब्दों का मतलब तो समझ में नहीं आया, मगर उसे बुरा बहुत लगा। और सालों बाद इसी घटना को याद करते हुए राजेश खन्ना ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि मामा की डांट से पहले उनसे किसी ने ऐसे बात नहीं की थी। उन्हें अपने घर में ना सुनने की आदत बिल्कुल नहीं थी और बहुत बाद में घर लौटकर वो बेहद तिलमिलाए हुए थे। मामा की बात उन्हें बहुत चुभी थी। पत्रकार भावना सोमाया को दिए इंटरव्यू में राजेश खन्ना ने कहा कि घर वापस लौटकर मैंने अपनी मां से पूछा, डिजर्विंग का मतलब क्या होता है और ऐसा क्यों है कि एक बेटा अपने पिता की कुर्सी पर नहीं बैठ सकता। जतिन के इस मासूम सवाल के जवाब में लीलावती खन्ना ने जो कहा वो जतिन के जहन में हमेशा के लिए दर्ज हो गया। ये उसकी जिंदगी का पहला अहम सबक था। चाई जी ने उसे उसके पिता के संघर्ष की दास्तां सुनाई। चुन्नीलाल खन्ना ने ठाकुरद्वार की एक चौल में रहकर बंबई में अपनी जद्दोजहद शुरू की थी और अपनी कड़ी मेहनत के बाद वो एक मामूली सुपरवाइजर से रेलवे कॉन्ट्रैक्टर बने थे और आगे चलकर उन्होंने अपने बिजनेस की नींव डाली। दिन रात मेहनत करते हुए संघर्ष में कितने साल कैसे बीत गए पता ही नहीं चला। और कहानी सुनाते हुए आखिर में चाई जी जतिन से बोली, तुम्हारे मामा ने आज जो तुम्हें लायक बनने की जो बात कही है, इसका मतलब यह था कि जिस तरह वो मेहनत करके उस कुर्सी तक पहुंचे हैं, तुम्हें भी जिंदगी में वैसी मेहनत करनी होगी, लायक बनना होगा। और ऐसी मुश्किलों से पूरी तरह अनजान अपने पिता के संघर्ष की कहानी उस दिन जतिन ने बड़े ध्यान से सुनी। और अंत में चाई जी ने उससे कहा कि अगर तुम अपने बुरे वक्त में भगवान को नहीं भूलते तो भगवान भी तुम्हें नहीं भूलता। और जिस सरलता से मां ने समझाया, जतिन की समझ में यह बात आ गई कि जो भी चाहिए उसके लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लायक बनना पड़ेगा। और बचपन के इस सबक को जतिन यानी कि राजेश खन्ना पूरी जिंदगी नहीं भूले। जतिन के एक करीबी दोस्त बताते हैं कि वो इस वाक्य का जिक्र अक्सर करता था। उसके छोटे से मन में ये बात घर कर गई थी। उस दिन के बाद वो कभी किसी दूसरे की कुर्सी पर नहीं बैठा। अब उसे कुर्सी पर बैठने के लायक बनना था। लायक यानी कि एक ओहदा हासिल करना था, जिसे बाद में राजेश खन्ना ने किया भी। हम सभी जानते हैं कि बचपन के इस सबक को राजेश खन्ना कभी नहीं भूले और उन्होंने खुद को साबित किया। ये superstar राजेश खन्ना के बहुत बचपन का किस्सा है। सुनते रहिए The Bollywood Radio, सुनता है सारा इंडिया।